आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे अडानी पावर स्टॉक के बारे में, चूंकि ये स्टॉक इस समय देखेंगे तो काफ़ी ट्रेंड दिख रहा है। ट्रेंड इन द सेंस की न्यूज़ ट्रेंडिंग स्टॉक है अडानी ग्रुप के। एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने TELEGRAM को ज्वाइन कर लिया है, जिसके सभी कंटेंट प्रीमियम है, और I hope कि आप उसको एंजॉय कर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में फीडबैक जरूर शेयर करेंगे। साथ में चाहे तो मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को विजिट करें, अगर पसंद आए उसके कंटेंट तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे कि हमने देखा कि दो दिन पहले इसके लोअर सर्किट खुले, स्टॉक में अपर सर्किट लगते दिखा, लेकिन वो सर्किट सस्टेन नहीं रहा और यहाँ अगेन गिरावट दिखी। इसके कारण रहे कि जो इसका रिजल्ट रहा था वो काफ़ी वीक रहा था। लेकिन इसी बीच दो बड़ी खबर, दो खुशखबरी इसके होल्डर के लिए आते दिख रहा है। पहला तो ये देखेंगे कि एमएससीआई जो मॉर्गन स्टैनली का फंड है उससे इसको कुछ भी दिक्कत नहीं हुआ, उसमें कुछ भी एक्सप्लोशन होते नहीं दिखा है। बट लूज ऑफ 5%, ये 5% इसके रिजल्ट के गिरने का कारण रहा है। हमने देखा अडानी इंटरप्राइजेज, इसके साथ देखा अडानी टोटल गैस, इसके साथ देखा तो एसीसी, और इसके साथ ही हमने देखा अडानी ट्रांसमिशन। ये चार ऐसे स्टॉक हैं जिसके अंदर वेटेज को कम करा गया है मॉर्गन स्टैनली फंड के द्वारा। लेकिन अडानी पावर देखेंगे जैसा था वैसे ही दिख रहा है, तो ये खबर बेहतर रही इसके होल्डर के लिए। इसके साथ ही हमने देखा एनसीएलटी से अप्रूवल मिलते हुए दिखा सिक्स सब्सिडरी के मर्जर को लेकर के, जो कि एक बड़ी खबर रही है। इस प्रकार से दो पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिला। यहाँ टेक्निकली ट्रेंड तो वीक है, जिसके कारण बहुत सारे लोग पैनिक हुए पड़े हैं। स्टॉक ऑलरेडी 60% के डाउन ट्रेंड में है, बहुत सारे लोगों का 280 से 350 की बाइंग है, वो लोग डर रहे कि सर क्या करूं। मैं आपको दावे के साथ ये कह सकता हूं कि 145 से लेकर के 160 के बीच में इसके लोअर सर्किट 100 नहीं 1000% मैं श्योर हूं कि खुलता दिखेगा। और हमने पूरा एनालिसिस करके बताया कि फंडामेंटली भी स्टॉक दमखम रखता है 600 तक के लेवल के जाने के लिए। बिल्कुल शॉर्ट टर्म में पैनिक नहीं करें। शॉर्ट टर्म ट्रेंड सेंटिमेंटल होता है, लॉन्ग टर्म ट्रेंड फंडामेंटल होता है। इस चीज़ को समझे और पैनिक करने से बचे, और जो लोग पैनिक कर रहे हैं उनसे भी दूर रहें।